Hello guys, you are watching YouTubeRider. आप सबका स्वागत है YouTube राइडर पे। आज मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर आया हूँ। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में आपको instagram के कुछ टिप्स और कुछ ट्रिक्स। अगर आप instagram यूज़ करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक। तो दोस्तों पहला टिप्स है सेविंग फ़ोटोज़ ऑन instagram. तो किस तरह से आप फ़ोटोज़ को सेव कर सकते हैं, वीडियोज़ को सेव कर सकते हैं, जिनको भी आपने फॉलो कर रखा है instagram पे, उनके फ़ोटोज़ उनके वीडियोज़ किस तरह आप सेव कर सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे अपना instagram ओपन करते हैं। instagram जो है ओपन करने के बाद मैं आपको बताता हूँ किस तरह आप आसानी से जो है वीडियोस और फोटोज़ को सेव कर सकते हैं। हमारा जो है instagram ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको एक पहले वीडियो आ रहा है, तो हम इसको कैसे सेव कर सकते हैं, इमेज आ रहा है तो हम इसको कैसे सेव कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ता है एक एप्लीकेशन का जिसका नाम है इंस्टा सेव। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर चले जाना है। प्ले स्टोर पर चले जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है इंस्टा सेव। जैसे आप इंस्टा सेव सर्च करोगे तो टॉप पर पहला ही ऑप्शन आपको मिल जाएगा, पहला ही एप्लीकेशन जो है मिल जाएगा। तो इसे डायरेक्टली आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। मैंने इंस्टॉल करके रखा है तो मैं इसे यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे डायरेक्टली ओपन करना है, तो यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। तो काफ़ी ही आसान है वीडियोस और फोटोज़ को सेव करना। जैसे यहाँ पे ओपन होगा तो कुछ इस तरह का दिखेगा आपका इंस्टा सेव। इंस्टा सेव पर आपको सबसे पहले यहाँ इसे ऑन कर लेना है। यहाँ पे दिख रहा है आपको जो ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद आपकी जो सर्विस स्टार्टेड हो जाएगी और आप यहाँ पे ब्लू कलर में जो आ रहा है उसके अंदर वाइट कलर का लिखा ओपन instagram, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका instagram, तो यहाँ पे आपका instagram ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे अब करना क्या है आपको, सिंपल सी बात है, जैसे आपको वीडियोस यहाँ पे डा इसको सेव करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तीन डॉटेड आपको दिख रहे होंगे, तीन जो डॉटेड दिख रहे हैं यहाँ पे टॉप वीडियोस के साथ होते हैं, फोटोज़ के ऊपर होते हैं डायरेक्टली यहाँ पर। और यहाँ पे आपको करना है सिर्फ कॉपी शेयर लिंक पे क्लिक। जैसे आप इस पे करोगे तो डायरेक्टली आपकी वीडियो जो है सेव हो जाएगी। तो आपको बैक चले जाना है। जैसे आप बैक जाओगे तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, जितना बड़ा आपका वीडियो होगा उतना ही डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा। जैसे ही ये डाउनलोड होता है तो आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा ये वीडियो। तो आप करते हैं एक इमेज सेव, यहाँ पे हम फिर दिखाऊंगा मैं बाद में कि कहाँ पे ये सेव हो जाता है गैलरी में। तो यहाँ पे हमको इमेज सेव कर लेते हैं। जैसे इसे एग्जाम्पल के तौर पर तीन डॉटेड पे आपको क्लिक करना है, कॉपी शेयर यूआरएल पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है डायरेक्टली आपको बैक चले जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेव हो चुका है इमेज। यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ये तो इस ऐप पे भी ओपन हो रहा है, आपको जो आपकी मोबाइल की गैलरी में भी ये फ़ोटोज़ मिल जाएंगे। तो कैसे चलते हैं हम अपने मोबाइल की गैलरी पर दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे मैं गैलरी ओपन कर लेता हूँ।
यहाँ पे हमारी गैलरी ओपन हो चुकी है, तो आपको यहाँ पे फोल्डर आ जाएगा गैलरी में जहाँ होगा इंस्टा सेव। इंस्टा सेव जैसे आएगा तो यहाँ पे ये सेव हो चुका है। जो वीडियोज़ है वो अभी तक डाउनलोड नहीं हुई है, तो सेव नहीं हुई है, थोड़ी बड़ी होगी तो टाइम इसमें लग जाएगा डाउनलोडिंग में। तो मैं दिखा दूंगा जैसे ये डाउनलोड होती है। तो ये था पहला ट्रिक कि किस तरह से हम फ़ोटोज़ को सेव कर सकते हैं डायरेक्टली instagram से। तो ये काफ़ी बेहतरीन ट्रिक ट्रिक है। इस ऐप को आप डाउनलोड करके बहुत से फ़ोटोज़, सारे फ़ोटोज़ जो है डाउनलोड कर सकते हैं, अपने instagram के वीडियोस को भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो काफ़ी इजी है दोस्तों। तो ये था पहला ट्रिक जिसका नाम था सेविंग फ़ोटोज़ ऑन instagram. तो दोस्तों दूसरा ट्रिक है save your own photos on Instagram. किस तरह से हम जो अपने फ़ोटोज़ को instagram से डायरेक्टली अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो इस ऑप्शंस को आपने अगर ऑफ कर रखा है तो हम किस तरह से टर्न ऑन कर सकते हैं। मान लीजिए कोई भी फ़ोटोज़ आप जो अपने instagram पर अपलोड करते हैं या फिर वीडियोज़ अपलोड करते हैं, आप चाहते हैं कि वो गैलरी में भी सेव हो जाए और आपके instagram पे भी अपलोड हो जाए। जो भी आपने instagram पे अपलोड किया वो डायरेक्टली आपकी गैलरी में भी सेव हो जाए। मान लीजिए आप बात कर रहे होंगे कि आप तो गैलरी से उठा के डायरेक्टली अपलोड कर रहे हैं तो, तो आपकी गैलरी में पहले से ही रहेगा। लेकिन अगर जो आप डायरेक्टली अपलोड कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे प्लस के जो है साइन पे आप क्लिक करते हो, जो यहाँ पे पोस्ट करने का आता है जहाँ फोटोज़ क्लिक करते हो आप, इस फोटो को पोस्ट करते हैं तो ये आपने डायरेक्टली instagram से ही पोस्ट किया है, आपने जो है गैलरी से उठा के नहीं लिया है। तो ये चाहते हैं कि जो आपने पोस्ट किया ये आपकी गैलरी में भी सेव हो जाए। वैसे ही वीडियो की बात यहाँ पे आती है कि जो भी वीडियो आपने लाइव या फिर किसी भी तरह से आपने आप बना के यहाँ पे पोस्ट करी है वो डायरेक्टली आपकी गैलरी में भी सेव हो जाए। तो ये किस तरह से ऑप्शन ऑन हो सकता है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले अपनी प्रोफाइल पे चले जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद आपको यहीं पे तीन जो डॉटेड आ रहे हैं, तीन दिखाई दे रहा है आपको, तीन डॉटेड, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे चले जाना है, सबसे नीचे, और यहाँ पे ऑप्शन आता है आपको सेव ओरिजिनल फोटोज़ और सेव वीडियोस आफ्टर पोस्टिंग। तो आप इन दोनों को टर्न ऑन कर लें अगर आपके जो है टर्न ऑफ है। जिस तरह यहाँ पे अगर टर्न ऑफ है तो आपको यहाँ पे क्लिक करके टर्न ऑन कर देना है। इससे क्या होगा, जो भी फोटोज़ आप डायरेक्टली अपलोड करोगे अपने instagram पे, वीडियोज़ अपलोड करोगे instagram पे, वो डायरेक्टली आपकी गैलरी में भी सेव हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको डायरेक्टली मैं कैसे, जैसे यहाँ पे मैं कहीं से भी फ़ोटोज़ यहाँ पे लेता हूँ, इस फोटोज़ को हम मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर हम कोई गैलरी से यहाँ फ़ोटो ले लेते हैं, तो यहाँ पे हम पोस्ट करते हैं। जैसे हमने ये पोस्ट कर रखी है, यहाँ पे इसे पोस्ट कर देते हैं हम नेक्स्ट पे क्लिक करके। तो फिर हम चलते हैं अपने instagram पे कि किस तरह से आपको ये सेव हो जाएगा गैलरी में। तो यहाँ पे नेक्स्ट करके हम जिसे पोस्ट कर देते हैं, पोस्ट कर लिया। तो अब चलते हैं बैक। तो हमने ये पोस्ट कर दी वीडियो, माफ़ करना इमेज। तो हम देखते हैं गैलरी में कहाँ पे मिलती है हमें ये। ओपन कर लेते हैं गैलरी। तो यहीं पे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे इंस्टा। तो देखिए अभी हमने instagram यहाँ पे आ चुका है। जो जो फोटोज़ हमने अपलोड करी है instagram पे वो डायरेक्टली हमारी गैलरी में भी सेव हो चुकी है। तो ये तो हो गया। और जो वीडियो मैंने बताया था कि हम किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं वो भी यहाँ पे आ चुकी है, आप देख सकते हैं ये।
यहाँ पे जो दो वीडियोस हमने जो है डाउनलोड करी थी वो भी डायरेक्टली इंस्टा सेव में आ चुकी है। तो इस तरह से आप आसानी से जो है ये कर सकते हो। तो ये था दूसरा ट्रिक कि किस तरह से आप अपने ही जो है फ़ोटोज़ को सेव कर सकते हो ऑटोमेटिकली। जब भी आप अपलोड करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी गैलरी में भी सेव हो जाएंगे। तो ये था दूसरा trick, save your own photos on Instagram. तो दोस्तों अगला ट्रिक है find your friends and contact in Instagram. किस तरह से आप अपने कॉन्टैक्ट नंबर में चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से जो आपके फ्रेंड instagram पे है उन्हें कैसे आप फाइंड कर सकते हैं। तो यही मैं इस ट्रिक में बताने वाला हूं। आपको करना क्या है, अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको जो है फिर से यहाँ पे तीन डॉटेड पे क्लिक करना है। जैसे प्रोफाइल आपका ओपन होगा तो तीन डॉटेड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फॉलो पीपल के नीचे फेसबुक फ्रेंड्स, उसके बाद आपको आएगा कॉन्टैक्ट्स। कॉन्टैक्ट्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे ये दिखा देगा कि कितने जो है आपके मोबाइल में कॉन्टैक्ट है, उनमें से कितने लोगों के जो है instagram है, तो उनके सारे यहाँ पे लिस्टेड हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं, तो मेरे जो है पांच कॉन्टैक्ट जो instagram पे है, तो मैं यहाँ से उन्हें फॉलो कर सकता हूँ। आप जो है आसानी से फाइंड कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को उसके कॉन्टैक्ट नंबर से। तो यही था ट्रिक जिसमें मैंने बताया कि find your friends and contact in Instagram. तो दोस्तों अगला फीचर है उसमें मैं बताने वाला हूँ किस तरह से आप instagram के फ़ोटोज़ को जूम कर सकते हैं, जितना चाहे आप जूम करना चाहे। वैसे यहाँ पे अलाउ नहीं करता instagram कि आप जूम कर सके। तो यहाँ पे देखिए हम जब जूम करते हैं तो आपको स्क्रीन को हैंड से पकड़ कर रखना होता है। जब आप छोड़ देते हैं तो दोबारा से पिक्चर उसी पोजीशन में चली जाती है जिसमें पहले होती है। तो उसको जूम करने के लिए हमें हैंड्स का यूज़ करना पड़ता है, स्क्रीन को पकड़ के रखना पड़ता है, तो काफ़ी इरिटेटेड रहता है। तो हम इसको बताएंगे कि डायरेक्टली आप जूम कर लीजिए जितना चाहे जूम करना चाहे। इसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। मोबाइल की सेटिंग्स को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी में। उसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी में यहाँ पे मिलेगा मैग्नीफिकेशन गेस्चर, इसको आपने इनेबल करना है, ये डिसेबल है। तो होता क्या है यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, जब भी आप किसी इमेज को जो है जूम करना चाहिए या किसी भी को भी जूम करना चाहिए, आपको वहाँ पे ट्रिपल टैप करना होता है, तीन बार टैप करना होता है स्क्रीन पे, तो उसके बाद जो है आपका जूम होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसे हम ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद हम जाते हैं instagram पे, instagram को ओपन करते हैं अब, और यहाँ पे हमें ट्रिपल टैप करते हैं हम। ट्रिपल टैप करने के बाद जो है यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरह से जूम हो रहा है। तो येलो कलर की यहाँ पे आपको जो है स्क्रीन पे ये दिख जाएगा। जब आप जूम करते हो, जितना भी जूम करना चाहे उतना कर सकते हो आप, कोई हैंड आपको रखना नहीं पड़ेगा स्क्रीन पे, डायरेक्टली होल्ड नहीं करना पड़ेगा स्क्रीन को। तो ये एक लेवल तक आप जो है जूम कर सकते हो आसानी से। तो ये काफ़ी आसान सा ट्रिक है। तो ये था कि किस तरह से आप जो अपने instagram की इमेजेस को जूम कर सकते हो। दोस्तों अगले ट्रिक में बताने वाला हूँ किस तरह से आप कैंसिल कर सकते हैं मैसेज को, डिलीट कर सकते हैं वीडियो को या फिर किसी ऑडियो को। अगर आपने किसी भी फ्रेंड को अपना भेज दिया है, जो है भेज दिया है, मैसेज भेज दिया, लेकिन आप जो है भेजना नहीं चाहते थे, गलती से सेंड हो चुका है, तो आप इसे डायरेक्टली डिलीट कर सकते हो। डिलीट करने से क्या होगा, अगर जिसको आपने भेजा उसने भी अब तक जो है रीड नहीं किया, पढ़ा नहीं है या वीडियोस को देखा नहीं है, तो आप डायरेक्टली उसके instagram अकाउंट से भी डिलीट हो जाएगा और आपके अकाउंट से भी डिलीट हो जाएगा, उसे वो मैसेज मिलेगा ही नहीं। तो आपको करना क्या है, आपको जो है डायरेक्टली यहाँ पे एक प्ले यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको प्लेन पेपर जैसा एरो, जो एरो की तरह प्लेन की तरह दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जैसे मैंने यहाँ पे एक मैसेज सेंड किया है, डायरेक्ट में जाकर आप सेलेक्ट कर लीजिए जो भी, जिसको भी आपने मैसेज भेजा, जिसका आप मैसेज डिलीट करना चाहते हो, कन्वर्सेशन डिलीट करना चाहते हो, तो डायरेक्टली यहाँ पे टैप करना है आपको। टैप करने के बाद जैसे मैंने यहाँ पे एक मैसेज भेजा है तो उस मैसेज को मैंने डिलीट करना, मैं भेजना नहीं चाहता था, गलती से मैं सेंड हो चुका था, तो हम इसे डिलीट करना चाहते हैं। अब तक जो है पढ़ा नहीं, इसे रीड भी नहीं किया है, तो वो वहाँ से भी डिलीट हो जाएगा, उसके अकाउंट को भी उन्हें वो मैसेज मिलेगा ही नहीं जिनको आपने सेंड किया होगा। तो यहाँ पे आपको कुछ सेकंड तक इस मैसेज को टैप करके रखना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आता है आपको अनसेंड मैसेज, इस पे आपको क्लिक करना है, तो यहाँ से ये डायरेक्टली डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आ रहा है नो पोस्ट येट, यानी कि अब तक आपने कोई मैसेज नहीं किया, ना ही वहाँ पे उसके अकाउंट पे जिसको आपने भेजा है उनको भी ये मैसेज नहीं मिलेगा। अगर उन्होंने ये मैसेज पढ़ लिया तो अगर डिलीट करते हो तो उसका कोई बेनिफिट नहीं रहता। ये तब तक हो सकता है जब तक उस नहीं जो है मैसेज नहीं पड़ा है जिसको आपने भेजा है। तो ये था कि किस तरह से आप कैंसिल कर सकते हैं मैसेज को instagram पे डायरेक्ट ही, काफ़ी अच्छा फीचर मिलता है आपको। तो दोस्तों अगला ट्रिक है जिसमें मैं बताने वाला हूँ instagram सिक्योरिटी के बारे में, किस तरह से आप अपने instagram अकाउंट को सिक्योर रख सकते हैं जिससे कि आपके अकाउंट का कोई फेक अकाउंट ना बना सके। इसके लिए instagram में आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है प्राइवेट अकाउंट। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर देते हैं तो वही फॉलोअर्स आपके फ़ोटोज़, वीडियोज़ और इमेजेस को देख सकते हैं जो फॉलोअर्स को आपने अप्रूव कर रखा है। मान लो कोई भी आपको फॉलो करता है और आप उसे अप्रूव कर लेते हैं तो एलिजिबल हो जाता है आपकी फ़ोटोज़, वीडियोज़ और इमेजेस को देखने के लिए जो कुछ आप पोस्ट करते हैं instagram पे। लेकिन अगर वो फॉलोअर्स आपका अप्रूव्ड फॉलोअर नहीं है तो वो आपके फ़ोटोज़, इमेज या वीडियोज़ को डा-, डाउनलोड भी नहीं कर सकता और साथ में जो है आपके फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को भी नहीं देख सकता। तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपको मिलता है प्राइवेट अकाउंट का। अब होता क्या है कि जैसे हम प्राइवेट अकाउंट किस तरह से कर सकते हैं, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे अपने प्रोफाइल पे चले जाना है। प्रोफाइल पे चले जाने पर आपको यहाँ पे तीन डॉटेड दिख रहे हैं, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा आसानी से, सबसे नीचे की तरफ चले जाना है आपने प्राइवेट अकाउंट। तो मैंने यहाँ पे ऑन करके रखा है, तो आप इसे ऑफ कर लेता हूँ मैं पहले। तो किस तरह से आप ऑन कर सकते हैं, तो यहाँ से आप जब इसे ऑन करोगे तो आपके सामने एक मैसेज पॉपअप होगा, तो उसमें लिखा होगा कि आपका अकाउंट अगर प्राइवेट करते हैं तो आपके सिर्फ अप्रूव्ड, अप्रूव्ड फॉलोअर ही फोटोज़ को लाइक, वीडियोज़ को देख सकते हैं, आपकी स्टोरीज़ को देख सकते हैं instagram पे, और बाकी के जो भी रहेंगे पब्लिकली वो नहीं देख सक-, देख सकते। तो ऐसा होता है कई बार कि वो आपका फॉलोअर नहीं है लेकिन फिर भी आपकी पोस्ट को लाइक करता है, शेयर करता है, जो भी करता है, उस तरह से नहीं कर पाएंगे वो, तो नहीं देख पाएंगे। तो आपका सिर्फ जो भी पोस्ट करें कुछ, वो आपका सिर्फ अपने अप्रूव्ड फॉलोअर तक ही पहुंचेगा। तो इस तरह से आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं और सिक्योर कर सकते हैं। ज़्यादा सिक्योरिटी अगर आपको चाहिए instagram से अकाउंट से रिलेटेड तो प्राइवेट करके आप जो कर सकते हैं, आसानी से आप प्राइवेट बना सकते हैं अपने अकाउंट को। उसके बाद आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते तो टैप करके यहीं पे आप इसे डिसेबल कर सकते हैं। तो ये था एक instagram सिक्योरिटी का ट्रिक। तो दोस्तों आखिरी ट्रिक में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप फॉलोअर्स को रिमूव कर सकते हैं प्राइवेट अकाउंट से। तो आपको करना क्या है, अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद जो आपको यहाँ पे फॉलोअर्स दिखेंगे तो उस पर टैप करना है आपको। टैप करने के बाद यहाँ पर आपके सारे फॉलोअर्स लिस्टेड हो जाएंगे। यहाँ पे देख रहे हैं सारे फॉलोअर्स आ चुके हैं। अब आप जिसको भी रिमूव करना चाहते हो तो उसको रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर पहला आपको बताता हूँ, यहाँ पे फॉलो आ रहा है, फॉलो के आगे तीन डॉटेड आ रहा है, तीन डॉटेड पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है कैंसिल रिमूव। तो रिमूव पे आप जब क्लिक करोगे तो ये फॉलोअर आपका रिमूव हो जाएगा। उस फॉलोअर को कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी कि आपको रिमूव कर दिया है वहाँ से फॉलोइंग से। तो ये बिल्कुल भी मैसेज उसको नहीं जाएगा, किसी भी तरह से उसको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। अगर आप जो है प्राइवेट अकाउंट सेट कर पब्लिक लिया जाते हो तो वो आपकी स्टोरीज़ को देख सकता है, बाद में पिक्चर्स को देख सकता है, जो कुछ आप पोस्ट करते हो तब उसके बाद वो देख सकता है, आपके पिक्चर फ़ोटोज़ को देख सकता है। वरना अगर आप प्राइवेट रखते हो तो वो नहीं देख सकता। तो ये था ट्रिक किस तरह से आप प्राइवेट अकाउंट में से अपने फॉलोअर्स को रिमूव करना चाहते हो, अनवांटेड जो भी फॉलोअर्स होंगे आप। तो दोस्तों ये थे कुछ tricks and tips instagram के। आप जो है मुझे यहाँ पे बता सकते हो कमेंट करके कि कैसे लगे। अगर आपको जो ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और साथ में कहना चाहूँगा शेयर कीजिए। और अगर आपने जो है हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ करके जो है सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। आज के लिए तो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप सब लोग अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care everyone.